जोहार jharkhand, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने channel exam happy by jharkhand में। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर jharkhand में पारा शिक्षक आकलन परीक्षा के लेटेस्ट अपडेट को लेकर के। तो दोस्तों हम बताते चले, यहाँ पर एक बहुत बड़ी शंका मन में बनी हुई है कि जो TET विसंगति वाले हैं, यानी TET पास हैं लेकिन उनकी TET में विसंगति है, तो वे आकलन परीक्षा में शामिल होंगे या नहीं होंगे, इस बात की जानकारी हम आपको इस वीडियो में विस्तार पूर्वक देने वाले हैं। तो आप वीडियो के अंत तक जुड़े हुए रहिएगा। तो सबसे पहली बात है कि TET विसंगति होता क्या है। तो TET विसंगति का तात्पर्य यहाँ पर है कि आप 1 से 5 के शिक्षक हैं लेकिन 6 टू 8 में जेटेट पास हैं, या 6 टू 8 के शिक्षक हैं तो 1 टू 5 में जेटेट पास है। तो यहाँ पर देखिए, इसके पहले एक महीना पहले हमने आपको यह वीडियो बना भी दिया है और उसका पीडीएफ भी दिखा दिया है, जो यहाँ पर लेटर या नोटिस निकला हुआ है TET विसंगति वाले को। सरकार ने स्पष्ट रूप से अपना पल्ला झाड़ ली है कि जो TET विसंगति है उन्हें जो है 10% का अतिरिक्त मानदेय बढ़ोतरी का लाभ नहीं मिलेगा। और जिन किसी जिलों में मिल भी रहे थे तो वहां के बीईओ से स्पष्टीकरण मांगा गया है और उनको जो पैसा है वो रिकवरी करना है। यानी अब क्या होगा, तो अब इस स्थिति में आपके लिए या तो जेटेट पास कीजिए तब 10% बढ़ेगा, या आकलन परीक्षा पास कीजिए तब 10% आपका मानदेय में बढ़ोतरी होगा। इसलिए जेटेट आकलन परीक्षा के बाद होगी। जेटेट जो है यहाँ पर अभी तक जो कहा जा रहा है वो आकलन परीक्षा के बाद होगी। तो आप यहाँ 10% कम नहीं होते हैं, 1200 से 1500 रुपए की राशि आपकी बढ़ जाती है। इसलिए आपको जो है यहाँ पर आकलन परीक्षा देना ही देना होगा। आप किसी भी मन में शंका नहीं रखें कि आपको जो है TET विसंगति है तो आप आकलन परीक्षा नहीं देंगे और सरकार मान जाएगी। और देखिए, आकलन परीक्षा लगभग सभी को देना चाहिए, इससे किसी भी प्रकार का कोई शंका नहीं है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ केवल आपको 30% और 35% अंक लाने हैं, जो कि बहुत ही कम है और इतने में सभी कोई पास कर जाइएगा। और आपका जो एग्जाम होगा वो ब्लॉक लेवल का एग्जाम यहाँ पर बताया जा रहा है कि ब्लॉक लेवल पर ही आपकी एग्जाम होगी। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आप सभी को आकलन परीक्षा अवश्य देंगे। और मैं आपको बता दूं, यदि आकलन परीक्षा का आप लोगों को नोट्स चाहिए तो आप अवश्य कमेंट कीजिएगा, हम आपके लिए नोट्स यहाँ पर अवेलेबल कराएंगे, जो कि आकलन परीक्षा में आपके एनसीईआरटी बुक्स पर आधारित नोट्स होंगे। और बिहार आकलन परीक्षा में जो पीडीएफ आया हुआ है, जो क्वेश्चन आए हुए हैं, उसके 4 वर्षों का हम आपको क्वेश्चन भी देंगे जो आप परचेज कर सकते हैं। तो आप वीडियो देखने के बाद अवश्य कमेंट कीजिएगा कि आप लोगों को चाहिए या नहीं चाहिए। यानी आकलन परीक्षा में आप बहुत ही अच्छे अंक लाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस पर नोट्स के साथ साथ सारी तैयारी भी करवाई जा रही है। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।